हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, BHARGAVA CLASSES के इस youtube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है समास ट्रिक, यानी समास में क्या ट्रिक है, ठीक है। तो देखिए समास, सबसे पहले तो समास समझना पड़ेगा कि समास होता क्या है। तो दो या दो, दो या दो शब्दों से मिलकर बनने वाला सार्थक, सार्थक का मतलब होता है मीनिंगफुल, ठीक है। मीनिंगफुल के बगैर कोई मतलब नहीं है समास विग्रह का, ठीक है। जो वर्ड मीनिंगफुल नहीं है तो वो समास नहीं है, ठीक है। तो किससे सार्थक शब्द समास कहलाता है, यानी दो या दो शब्दों से मिलकर बनने वाला सार्थक शब्द जिसका कोई मीनिंग हो वो क्या कहलाता है, समास कहलाता है। जैसे रसोई के लिए घर, तो इसे हम क्या कह सकते हैं, रसोई घर, ठीक है। समास के कितने भेद होते हैं, समास के छह भेद होते हैं, ठीक है। ये, ये कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और कर्म धारय समास, ठीक है। तो देखते हैं एक एक करके लाइन से कि क्या क्या इसके अंदर हम समझ सकते हैं। तो देखिए अव्ययी भाव समास, अव्ययी भाव समास होता क्या है, तो अव्ययी भाव समास जिस समास का पहला पद या पूर्व पद क्या शब्द अव्यय और प्रधान होना चाहिए वह अव्ययी भाव समास कहलाता है, ठीक है। देखिए मैं आप लोगों को डेफिनेशन बता देता हूं ताकि आपको ट्रिक समझने में आसानी हो। तो क्या होगा, जिस समास का पहला पद, पहला पद को क्या कहते हैं, पूर्व पद, वो अव्यय और प्रधान होना चाहिए, वह अव्यय, अव्ययी भाव समास कहलाता है। अव्यय का मतलब होता है नो चेंज, यानी कि अव्यय कभी चेंज नहीं होगा, नो चेंज होगा उसका मतलब, ठीक है। अब इसके अंदर देखते हैं कि पहला पद प्रधान होता है, तो पहला पद प्रधान होता है, ट्रिक देखिए इसके अंदर, तो पहला पद छोटा होगा और दूसरा पद बड़ा होगा। तो पहला पद का मतलब क्या होगा, पहला पद देखिए जैसे कि आ जन्म, तो इसके अंदर में आ जो है वो छोटा है और जन्म जो है वो बड़ा है, ठीक है। तो पहला पद छोटा होगा, दूसरा पद बड़ा होगा। अव्ययी भाव समास के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है, अव्ययी भाव समास, ठीक। देखिए आ मरण, तो आ क्या है, छोटा है, मरण क्या है, बड़ा है, ठीक है। उसी प्रकार देखिए यथा, यथा समय, तो यथा अलग है, समय अलग है, तो यथा छोटा है, समय बड़ा है, तो ये क्या होगा, अव्ययी भाव समास में पहला पद छोटा होगा और दूसरा पद क्या होगा, बड़ा होगा। वैसे ही देखिए बे काम, तो बे अलग है और काम अलग है, तो बे छोटा है, काम बड़ा है, ठीक है। और इसके अंदर में क्या क्या हो सकता है, तो आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर, तो ये सब क्या होंगे, ये सब पूरे के पूरे क्या कहलाएंगे, क्या कहलाएंगे, अव्ययी भाव समास कहलाएंगे, ठीक है। अव्ययी भाव समास क्या कहलाएंगे, तो ये सब पूरे के पूरे अव्ययी भाव समास कहलाएंगे। आपको कहीं पर भी दिखा आ, प्रति, भर, यथा, यावत, हर, तो आपको आंख बंद कर कर अव्ययी भाव समास में टिक कर देना है। और एक क्या है ट्रिक, तो उसका जो पहला पद होगा वो क्या होगा, छोटा होगा, और दूसरा पद क्या होगा, वो बड़ा होगा। तो आमरण, आजन्म, यथा समय, बेकाम, ठीक है। और भी बता देता हूं आप लोगों को, आकंठ, आकंठ में क्या होगा, आ, देखिए आ कंठ, ठीक है, आकंठ, तो आ क्या है, छोटा है, और कंठ क्या है, बड़ा है। इसी प्रकार देखिए प्रतिदिन, प्रति मास, प्रति क्षण, प्रति वर्ष, ठीक है, प्रत्यक्ष, परोक्ष, है ना, निसंदेह, प्रतिपल, बेकाम, भरपेट, ठीक है। तो ये जो देखिए भर यहाँ पर भी आ गया। तो इस प्रकार आप अव्ययी भाव समास को पहचान सकते हैं, ठीक। उसका पहला पद छोटा होगा, दूसरा पद बड़ा होगा। अब देखते हैं तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में क्या होगा, तो तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। अव्ययी भाव में पहला प्रधान होता है और तत्पुरुष में दूसरा प्रधान होता है, ठीक है। ट्रिक क्या है, दूसरा छोटा होगा और पहला बड़ा होगा, ठीक है। दूसरा छोटा होगा और पहला बड़ा होगा। तो पहला देखिए एग्जाम्पल देखते हैं, तुलसीदास कृत। तुलसीदास कृत के अंदर देखिए तुलसीदास क्या है, बड़ा है, ठीक है। तुलसीदास क्या है, बड़ा है, यानी कि पहला जो होगा वो क्या होगा, बड़ा होगा और दूसरा क्या होगा, छोटा होगा। तुलसीदास कृत यानी तुलसी के द्वारा किया गया कृत, तुलसीदास के द्वारा किया गया कृत, तो क्या हो जाएगा, कृत छोटा है, दूसरा छोटा और पहला बड़ा, तो वो क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास, ठीक है। अब देखते हैं तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं। तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। तो ये तत्पुरुष समास के छह भेद आप लोगों को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तत्पुरुष समास के छह भेद को समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इसके लिए आपको कारक समझना पड़ेगा, ठीक है। कारक, कर्ता ने कर्म को करण से, तो ये वाला जो है ये आप लोगों को बहुत अच्छे से जानना होगा, तभी आप क्या कर पाएंगे, ये समझ पाएंगे, ठीक है। तब तक नहीं समझ पाएंगे जब तक आप कारक नहीं समझ पाएंगे। कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है, संप्रदान के लिए अपादान से, संबंध काके की अधिकरण में पर, ये सब चीज को आप अगर नहीं समझ पाएंगे तो बिल्कुल तत्पुरुष समास भी नहीं समझ पाएंगे। लेकिन फिर भी ये देखते हैं हम यहाँ पर ट्रिक क्या है। तो तत्पुरुष के भेद में पहला भेद है कर्म तत्पुरुष। तो कर्म तत्पुरुष में क्या होता है, कर्ता ने कर्म को, तो कर्म में क्या आता है, को आता है। कर्म में क्या आता है, को आता है, ठीक है। तो जब भी आपके पास में ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा चिड़ी मार, तो चिड़ियों को मारने वाला, चिड़ियों को मारने वाला, को आ गया, को आ गया माने क्या हो गया, कर्म तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष। तो आपको अगर कारक याद है तो आप बहुत आसानी से इसको बना लेंगे। कर्म में क्या होगा, को, को कहां पर आएगा, चिड़िया को मारने वाला, ठीक है, चिड़िया को मारने वाला, तो वो क्या हो जाएगा, चिड़िया को मारने वाला को आ गया, तो को क्या होगा, कर्म तत्पुरुष। वैसी ग्रामगत, तो ग्राम को गया हुआ, ग्राम को गया हुआ, को आ गया, जहां भी आपको को मिलेगा, ठीक है, वो क्या होगा, कर्म तत्पुरुष। इसी प्रकार यश प्राप्त, तो यश को प्राप्त, यश प्राप्त, तो यश को प्राप्त, तो को आ गया, तो को आएगा, वहां पर क्या हो जाएगा, कर्म तत्पुरुष, ठीक है। इस प्रकार आप पहचान सकते हैं किसको, कर्म तत्पुरुष को। जहां पर भी आपको को मिल जाएगा, को और कहां पर मिलता है देखते हैं एक और, गिर ह कट तो गिरह को काटने वाला, तो को गिरह को काटने वाला, तो क्या हो गया? तत्कर्म तत्पुरुष। अब दूस, दूसरा देखते हैं करण तत्पुरुष, तो करण तत्पुरुष में क्या आता है? से आता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा हुआ है अकाल पीड़ित, तो अकाल से पीड़ित, से जहां पर आएगा वो क्या हो जाएगा? करण तत्पुरुष। अकाल से पीड़ित तो क्या हो जाएगा? करण तत्पुरुष। अकाल से पीड़ित तो क्या हो जाएगा? करण तत्पुरुष। उसी प्रकार और आपको बता देता हूं गुण युक्त, गुण से युक्त तो क्या हो जाएगा? गुण से युक्त, तो से आ गया तो क्या हो गया? करण तत्पुरुष। उसी प्रकार गुरु दत्त, तो गुरु द्वारा दत्त, ठीक है। या फिर प्रेमातुर, तो प्रेम से आतुर, प्रेम से आतुर, जहां पर भी से आएगा वो क्या हो जाएगा? करण से। देखिए कारक याद होंगे तो बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे। उसी प्रकार संप्रदान तत्पुरुष में क्या हो जाएगा? के लिए, जहां पर भी के लिए आएगा, जैसे गौशाला, तो गौ के लिए, गौ के लिए शाला, के लिए आ गया तो क्या हो जाएगा? संप्रदान। जैसे क्रीड़ा क्षेत्र, तो क्रीड़ा के लिए क्षेत्र, के लिए आ गया, ठीक है। जिस प्रकार गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, गौशाला, गौ के लिए शाला, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, विद्या, विद्यालय, विद्या के लिए, ते के लिए जहां पर भी आएगा वो संप्रदान पुरुष होगा, संप्रदान तत्पुरुष होगा, ठीक है, संप्रदान तत्पुरुष होगा। फिर अपादान तत्पुरुष में क्या होगा? से अलग, से अलग का मतलब क्या होता है? एक से अलग, एक से अलग मैं आपको समझा देता हूं एक से अलग कैसे होगा। से अलग में क्या होगा, तो देखिए इसका एग्जाम्पल ऋण मुक्त, तो ऋण से मुक्त यानी उससे अलग हो गया वो, ठीक है, से अलग होना, तो ये वाला पहला से जो है उस, वो नहीं, ये से क्या होगा? अलग होना, ठीक है। तो किससे अलग हो रहा है? तो ऋण से अलग हो रहा है, तो ऋण से अलग हो रहा है माने ऋण से मुक्त, तो अलग होने वाला से में क्या आएगा? अपादान तत्पुरुष। जैसे कि गुणहीन, तो गुण से हीन, तो क्या हो जाएगा? गुण से हीन, यानी गुण से अलग हो रहा है उसके हीन, ठीक है। और जन्म मांग, तो क्या होगा? जन्म से अंधा, जन्म से अंधा, तो और क्या होगा? धनहीन, धन से हीन, अलग हो रहा है यानी अलग जहां पर भी होगा वहां पर क्या हो जाएगा? अपादान तत्पुरुष, ठीक है। फिर उसी प्रकार देखते हैं संबंध तत्पुरुष, का के की, का के की, ठीक है। संबंध तत्पुरुष में क्या होता है? का के की। तो आप कारक को अच्छे से याद रखेंगे तो आपको सारा याद हो जाएगा। का के की में क्या हो जाएगा? देखिए अमृत धारा, तो अमृत की धारा, अमृत की धारा, और यहां पर क्या लिखा हुआ है? की, तो क्या हो जाएगा? संबंध तत्पुरुष, ठीक है। और उसी प्रकार क्या होगा? उद्योगपति, तो उद्योग का पति, उद्योग का पति, तो क्या हो जाएगा? उद्योगपति। उसी प्रकार कन, कनक घट, तो कनक का घट, कनक का घट, कनघट। जनहित, जन का हित, ठीक है, जन का, का आ गया तो क्या हो गया? संबंध तत्पुरुष, ठीक है। राजकुमार, राजा का कुमार, तो क्या हो जाएगा? संबंध तत्पुरुष। तो इस प्रकार आप इसको कर सकते हैं। अधिग्रहण तत्पुरुष में और पर भी होता है, ठीक है। तो में जहां पर आएगा वो क्या हो जाएगा? अधिग्रहण, अधिकरण तत्पुरुष, ठीक है, अधिकरण तत्पुरुष। तो देखिए कार्य कुशल, तो कार्य में कुशल, तो में आ गया यहां पर कार्य में कुशल, तो क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष, ठीक है। और क्या हो जाएगा?
काना फूसी तो कानों में फुसफुसाहट, कानों में फुसफुसाहट, तो में जहां पर भी आएगा वो क्या हो जाएगा, अधिकरण तत्पुरुष। और इसके अंदर पर भी होता है, ठीक है, यहाँ पर नहीं लिखा था, इसके अंदर क्या होता है, पर भी होता है। तो अश्वारोही तो क्या हो जाएगा, अश्व पर सवार, अश्व पर सवार, तो पर भी जहां पर आएगा में और पर, तो वो क्या हो जाएगा, अधिकरण तत्पुरुष। आपको बस इतना ही करना है कि आपको कारक याद करने हैं कि कर्म को कर्ता ने, कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से, संबंध का के की अधिकरण में पर, ठीक है। इतना अगर याद कर लेते हैं तो तत्पुरुष समास आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा। अब इसके आगे देखते हैं कि कर्मधारय समास क्या है, ठीक है। कर्मधारय समास, तो कर्मधारय समास की मैं अगर आपको परिभाषा बताने जाऊं तो देखिए किताब की लैंग्वेज में मैं आपको परिभाषा समझाने की कोशिश करता हूं, पहले सुनिएगा कि कर्मधारय समास में पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है, अथवा एक पद उपमा और दूसरा पद उपमेय होता है, ठीक है। तो ये वाला परिभाषा तो कुछ समझ में नहीं आता है, ठीक है, तो बुक के उसमें से आप मत पढ़िएगा क्योंकि कुछ समझ में नहीं आता है, ठीक है। और हम लोग देखते हैं कि अपनी परिभाषा क्या है, तो किसी से किसी की तुलना करना कर्मधारय समास कहलाता है। एकदम सिंपल सी भाषा में लिखा हुआ है कि किसी से किसी की तुलना करना कर्मधारय समास कहलाता है। अगर आप किताब की डेफिनेशन में जाएंगे तो इसको बिल्कुल भी नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। अब इसके अंदर देखिए ट्रिक क्या है, तो इसके अंदर जो पहला ट्रिक है, पहला पद विशेषता बताता है, ठीक है, बता रहा हूँ। पहला पद क्या बता रहा हूँ, विशेषता बता रहा हूँ किसी की। देखिए एग्जाम्पल के अंदर देखते हैं, चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख, क्या कर रहा है, पहला पद क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है मुख की, चंद्र जैसा मुख है, ठीक है। उसी प्रकार देखिए क्या बता रहा है, नील गगन, तो नीला है गगन, ठीक है। कौन है नीला, तो नीला है गगन, तो यानी क्या हो रहा है, पहला पद विशेषता बताता है यहाँ पर, ठीक है, नीला है गगन, ठीक है। तो आप ऐसे बहुत सारे इसके उदाहरण समझ सकते हैं, जैसे नील गाय, नीली है जो गाय, नील कमल, नीला है जो कमल, तो क्या है नीला, पहला पद क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है, ठीक है। महाजन, तो महान है जो जन, ठीक है। अब इसके अंदर दूसरा नियम कहता है कैसा है, ठीक है। कैसा है का मतलब देखिए एग्जाम्पल से बताता हूं, लाल मणि, तो लाल है मणि, कैसा है मणि, तो लाल है मणि, ठीक है। कैसा है मणि, तो लाल है मणि, तो ये जो है इसके कुछ उदाहरण है, इससे आप कर्मधारय समास को समझ सकते हैं, ठीक है। बस इतना याद रखिएगा, इस टाइप के ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि नील है गगन, नीला गगन, नीलांबर, तो नीला है अंबर, पीताम्बर, पी पित है जो अंबर, महाजन महान है जो जन। तो जो पहला पद क्या बताता है, विशेषता बताता है, वो क्या कहलाता है, कर्मधारय समास। और इसके अंदर दूसरा वाला जो ट्रिक में देखिएगा कैसा है, तो लाल मणि, तो लाल है मणि, ठीक है। तो इस प्रकार के जो भी आएंगे, जैसे लाल टोपी, तो लाल है टोपी, ठीक। श्वेतांबर, श्वेत है जो अंबर, ठीक है। तो इस प्रकार के जो होंगे, कैसा है या पहला पद विशेषता बताता हूं, तो ये क्या कहलाएगा, कर्मधारय समास। इसी प्रकार देखते हैं द्विगु समास में क्या होता है। तो द्विगु समास सबसे इजी समास है, आपको समझने की यहाँ पर जरूरत ही नहीं है, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि संख्यावाचक होता है द्विगु समास, ठीक है।
द्विगु समास क्या होता है? संख्यावाचक होता है। जहां समस्त पद के पूर्व पक्ष में संख्यावाचक विशेषण होता है वह द्विगु समास कहलाता है। इसका सबसे बढ़िया, इसके अंदर देखिए आपको पहचानने की एकदम संख्या जहां पर आपको दिखा, जैसे नव, त्रि, नव, अट, दोपहर, त्र्यंबकेश्वर, यानी कुछ ना कुछ नंबर से ये रिलेटेड होंगे। मैं आपको बताता हूं, देखिए नौ ग्रह, नौ ग्रहों का समूह, त्रिलोक, तीन लोकों का समाहार, नवरात्र, नौ रात्रियों का समूह, अठन्नी, आठ आनों का समूह, दोपहर, दो पहरों का समावेर, ठीक है, त्र्यंबकेश्वर, तीन लोकों का ईश्वर, ठीक है। तो जहां पर भी संख्यावाचक चीज आता है, तिरंगा, तीन रंगों का समाहार, त्रिभुज, तीन भुजाओं का समाहार, त्रिभुवन, तीन भुवनों का समाहार, त्रिवेणी, तीन वेणियों का समाहार, दुहारा, दुराहा तो दो राहों का समाहार, दोपहर, दो पहरों का समाहार, नवग्रह तो नवग्रहों का समाहार, चौपाई, चार पंक्तियों का समाहार। जहां पर भी आपको क्या दिखे, संख्यावाचक संख्या दिखे जहां पर भी, वो द्विगु समास होगा। आंख बंद कर कर टिक मार दीजिए। यही एक ट्रिक है। अगर आपको अच्छे से पढ़ना तो आप समास का जो हमारा वीडियो है वो भी देख सकते हैं, ताकि आपको और ज़्यादा अच्छे समझ आए। ट्रिक तो यही है कि जहां पर भी आपको संख्या दिखे वहां पर आपको टिक लगा देना है कि संख्या वाला जो है वो क्या होता है, द्विगु समास होता है, सीधा सीधा, ठीक है। अब इसके बाद आगे देखते हैं द्वंद्व समास, ठीक है। द्वंद्व समास में क्या होता है, तो द्वंद्व समास में हम देखते हैं कि द्वंद्व समास जिन समास के दोनों पद प्रधान होते हो, ठीक है, यहाँ पर कोई एक पद प्रधान नहीं होता, दोनों पद प्रधान होते हैं, तथा विग्रह करने पर और अथवा या एवं लगता है वह द्वंद्व समास कहलाता है, ठीक है। द्वंद्व समास का सबसे सिंपल और सबसे अच्छा तरीका है, जहां पर भी आपको डैश दिखे, पाप डैश पुण्य, सीता डैश राम, उच्च धन, उच्च डैश नीच, ठीक है, अन्न डैश जल, खरा डैश खोटा, राधा डैश कृष्ण, ठीक है, खट्टा डैश मीठा, गंगा डैश यमुना, घी डैश शक्कर, जल डैश वायु, तन डैश मन, दाल डैश रोटी, दूध डैश दही, ठीक है, धनी डैश मानी, वेद डैश पुराण, वेद और पुराण जिसको कहते हैं, भला डैश बुरा, भला और बुरा, ठीक है, माँ डैश बाप, तो माँ और बाप, यश डैश अप यश। तो इसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि जहां पर भी आपको डैश दिखा, एक दो अपवाद जरूर होते हैं तो उन अपवादों को छोड़ दिया जाए तो सारे डैश वाले क्या कहलाते हैं, द्वंद्व समास। सीधा सीधा आपको यही ट्रिक याद रखना है कि जहां पर भी आपको डैश दिख जाए वो होगा सीधा द्वंद्व समास। अगर आपको ट्रिक से जाना है तो, अगर आपको पढ़ना है तो आप समास का वीडियो देख सकते हैं, इस वीडियो के लास्ट में लिंक दे दूंगा समास वाला, वहां से आप और अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आपको जल्द से जल्द समझना है, क्या हो जाएगा, आप डैश वाले को द्वंद्व समास सीधा सीधा टिक मार दीजिएगा। जहां पर भी आपको ऐसा डैश दिखा तो टिक मार दीजिए। इसके अंदर कुछ अपवाद हैं, लेकिन उन अपवादों को अभी छोड़ देते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम ट्रिक की बात कर रहे हैं। तो ट्रिक में ट्रिक हर जगह अप्लाई नहीं हो सकती है, ठीक है। तो कुछ अपवाद इसके अंदर हैं, तो वो आप वीडियोस देखेंगे, वो पूरा इसको अच्छे से थ्योरी को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं बहुव्रीहि समास में क्या ट्रिक अपनाते हैं हम, ठीक है। तो बहुव्रीहि समास के अंदर में होता है जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो और समस्त पद के अर्थ अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो, उसे बहुव्रीहि समास। देखिए मुझे ये जो जितनी भी डेफिनेशन होती है ना, ये मुझे बहुत बकवास लगती है, क्योंकि इतने कठिन कठिन वर्ड यूज किए होते हैं कि कुछ समझ में नहीं आता। इसके अंदर सीधा सीधा क्या दिया हुआ है कि एक पद और दूसरा पद, ठीक है, एक पद और दूसरा पद दोनों से एक तीसरा पद बन जाता है, उसको क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास, ठीक है। पहला पद और दूसरा पद दोनों के अर्थ से एक तीसरा ही पद निकल कर आता है, उसको क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास कहते हैं। देखिए जैसे कि एग्जाम्पल में हम समझने की कोशिश करते हैं, आप एक बात याद रखिए कि बहुव्रीहि समास के अंदर में जितने भी भगवान के नाम हैं वो सारे के सारे बहुव्रीहि समास के अंदर आते हैं, और सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं भगवान के नामों के, तो वो सब होते हैं बहुव्रीहि समास। सीधा सीधा आप टिक मारिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ कि बहुव्रीहि के समास के अंदर में है क्या, तो दशानन, दस है आनन यानी मुख जिसके, अर्थात क्या है, रावण, तो यानी दोनों पद से क्या एक तीसरा पद निकल कर आ गया। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिव, ठीक है, फिर भगवान का नाम आ गया। सुलोचन मंदिर है लोचन जिसका अर्थ मेघनाथ की पत्नी, ठीक है। पीताम्बर, पीला है अंबर वस्त्र जिसका अर्थात श्री कृष्ण, ठीक है। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका अर्थात गणेश जी, ठीक है। श्वेतांबर, श्वेत है अंबर तो अर्थात सरस्वती जी, ठीक है। ऐसे करके यानी कि आप, आप इससे देख सकते हैं, ठीक है। चंद्रमुखी, चंद्र के समान मुख वाली, ठीक है। तपोधन, तप ही है धन जिसका। त्रिलोचन, तीन आंखों वाला शिव, ठीक है। त्रिवेणी, तीन नदियों का संगम स्थल प्रयाग, ठीक है। दीर्घ बाहु, लंबी भुजाओं वाला तो विष्णु जी, ठीक है। और देखते हैं निशाचर, तो निशा में विचरण करने वाला तो कौन होता है, राक्षस। नीलकंठ, नीला कंठ है जिसका, तो किसका है, शिव का। पतिव्रता, तो पति ही है व्रत जिसका, ठीक है। पीताम्बर, पीले वस्त्रों वाला तो कौन, कृष्ण जी। पंचानन, पांच आननों वाला तो कौन है, शिव भगवान जी। महावीर, तो महान वीर है जो, तो कौन है, हनुमान जी। यानी कि जितने भी आपको ट्रिक में, इसमें सबसे अच्छा ट्रिक वही है कि जितने भगवान जी के नाम आते हैं वो सब किस में आते हैं, बहुव्रीहि समास में आते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ट्रिक थे, अगर आप इनको अप्लाई कर सकते हैं आपके एग्जाम में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।